Now we discuss the guidelines for developing criterion of assessment कि छोटे बच्चों की असेसमेंट करने का क्या तरीका होना चाहिए, क्योंकि असेसमेंट भाई बहुत हार्ड एंड फास्ट एक चीज़ है और इसके बारे में बहुत कि जी बेंच मार्क्स होते हैं और उन एक्टिविटीज़ के थ्रू उनको चेक किया जाता है। लेकिन हम पहले भी डिस्कस करते आए हैं कि जो अर्ली चाइल्डहुड के बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं अभी, उनकी असेसमेंट करने के कुछ तरीके और होने चाहिए। हम ये कहते हैं कि throughout the day E C C C teachers will have to observe children. अब ये हम ये कह रहे हैं कि जी बच्चों को ऑब्जर्व करें, ना कि आप उनको कहें अच्छा जितना लिख के दो, इतना मुझे बताओ, इतनी कहानी ये गिनती सुना दो और इस तरह की चीज़ें मुझे बताओ, बल्कि ये कि आप उस्ताद जो है वो खामोशी के साथ बच्चों को ऑब्जर्व करता रहे और देखता रहे कि क्या वो मुख्तलिफ़ चीज़ों में हिस्सा ले रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और कौन सा बच्चा जो है वो थोड़ा पीछे रह गया है, कौन सा बच्चा ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहा है। जो पीछे रह गया है उसको वहाँ छोड़ना नहीं है, बल्कि उस्ताद का काम है कि वो उसको भी किसी न किसी तरह से किसी सरगर्मी में शामिल करेगा। और फिर this is a skill that teachers have to develop to be actively involved, picking up cues from the children and at the same time observing each individual child. तो जैसा मैंने अर्ज़ किया कि जो हमारा मेजर चंक है या बड़ी असेसमेंट का हिस्सा है, जिसको हम यहाँ फॉर्मेटिव असेसमेंट भी कह सकते हैं, वो बच्चों को ऑब्जर्व करना है। वहाँ से वो देखता रहे, पॉइंट पिक करता रहे कि कौन सा बच्चा काम कर रहा है, किसको मज़ीद तवज्जो की ज़रूरत है और कौन ज़्यादा बेहतर कर रहा है और उसको और कौन सी एक्टिविटी या सरगर्मी मज़ीद दी जा सकती है। ऐसी सूरत में हम आपको यहाँ दिखा रहे हैं कि तीन बातें जो हैं वो हम अपने पास असेसमेंट के लिए रख सकते हैं। पहला तो ये है कि बच्चों को असेस करने के लिए हमें एक चेक लिस्ट की ज़रूरत है। चेक लिस्ट बेटा my students वो ये है कि आप उनको आ, एक आपके पास एक फहरिस्त हो जिसमें आप देखते हैं कुछ पार्टिसिपेशन लिखा हुआ है, कन्वर्सेशन लिखा हुआ है, बच्चा सेल्फ इंटरेस्ट ले रहा है, बच्चा इस वक्त वो अपने दोस्त अपने पीयर के साथ या दोस्त के साथ बातचीत कर रहा है या वो उस्ताद का कहना मान रहा है। यानी वो सारी सरगर्मियाँ जो आप उसको करवा रहे थे उसकी आप एक लिस्ट बना लेते हैं और फिर उसके आगे लिख लेते हैं कि वो सारा वक्त ये कर रहा था, कभी कभार कर रहा था या किसी वक्त कर रहा था। तो उस चेक लिस्ट को आप मार्क करते रहते हैं, ठीक है। इससे ये पता चलता है कि किस बच्चे ने कौन सी सरगर्मी कितनी दफ़ा की। और फिर उसके बाद है पोर्टफोलियो ऑफ चिल्ड्रंस वर्क। अगली असेसमेंट जो है वो ये नहीं बच्चों को उठाएं, उसको टेस्ट दें, उसको आप एंग्जाइटी में डालें, ये ठीक नहीं है। बल्कि बहुत बेहतर बात यह है कि आप बच्चे को पोर्टफोलियो बनाएं उसका, यानी वो वो भी बच्चे नहीं, नहीं बनाना, आपने बनाना है। कैसे? आपने उसके रोज़मर्रा का काम, जैसे आपने उसको गिनती लिखने को कहा था या आपने उसको कहा था कि वो कुछ तस्वीर बना दे, कोई शिप बनाया है उसने, कोई कोलाज बनाया है उसने, कोई नई चीज़ डिज़ाइन कर दी है।
ब्लॉक्स के ज़रिए, तो आप उसकी तस्वीर ले सकते हैं। कुछ भी ऐसा जो उसने किया और उसने कहा देखें टीचर मैंने कितना अच्छा किया है, just you have to take a picture, या आपने उसका कोई रिकॉर्ड बनाना है और उसके बाद आपने उसको एक पोर्टफोलियो में डाल लेना। ये पोर्टफोलियो जब क्लास ख़त्म होगी तो आपके काम आएगा। जब पूरा सेशन ख़त्म होगा तो आपको पता चलेगा कि इस सारे अरसे में, सारे सेशन में, शशमाही में, सिमाही में या पूरे साल में बच्चे ने कितना काम किया है। फिर उसके बाद ये तो वो सारी चीज़ें हैं जो हमने बच्चे की रिपोर्ट खुद बनाने के लिए करनी थी। अब हमने बच्चे के लिए, के वालिदैन के लिए एक प्रोग्रेस रिपोर्ट भी बनानी है ताकि उनको भी पता चले कि उनके बच्चा जो है वो क्या कर रहा है और ये कि आने वाले दिनों में किन चीज़ों की उसको ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है, कहाँ कमज़ोर है, कहाँ बेहतर है, नज़्म ज़ब्त के ऊपर उसको तवज्जो देनी है या इसके अलावा। अब फिर देखिए अब कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पे और भी मेंशन हैं, ऑब्जर्वेशंस हैं, पोर्टफोलियोज़ हैं, पेरेंट रेटिंग्स हैं, स्टैंडर्डाइज टेस्ट हैं और एडुकेटर्स इवेलुएशन है। इसमें एक नई चीज़ जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट की आई है, ये स्टैंडर्डाइज टेस्ट हम बच्चों के लिए उनको असेस करने के लिए या उनकी जजमेंट करने के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, ये जहन में रखिए। ये स्टैंडर्डाइज सिर्फ उस लिए यूज़ करेंगे जहां बच्चों में हमें कोई डेफिशिएंसी देखनी होगी। मिसाल के तौर पर अगर हावर्ड गार्डनर की थ्योरी जिसमें हम बच्चों की एट मल्टीपल इंटेलिजेंसेस देख रहे हैं, तो there is a standardized test. तो इसको इसलिए नहीं देखेंगे कि हमारा बच्चा जो है वो कितना लायक है या कितना नालायक है, बल्कि हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि कौन सी उसकी स्ट्रेंथ्स हैं और कौन सी उसकी वीकनेसेस हैं, कहाँ वो ज़्यादा इंटेलिजेंट है और कहाँ कम इंटेलिजेंट है। ऐसी सूरत में आपने उसके जो ज़हानत है उसके मुताबिक नई सरगर्मियाँ प्लान करनी हैं ताकि उन डेफिशिएंसीज पर काबू पाया जा सके।